नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। कल एक बार फिर से IT shares तूफानी रफ्तार से भागते हुए दिख सकते हैं क्योंकि इनके रिजल्ट्स बड़े पॉजिटिव आ रहे हैं। देखिए, अभी तक बीते कुछ क्वार्टर्स से कंटिन्यू एक ही फॉर्मेट देखने को मिल रहा था, वो ये था कि mid cap IT out perform कर रहा है और large cap IT under perform. लेकिन इस बार के क्वार्टरली नंबर्स ने बड़ा एक्शन कर दिया है, बड़ा धमाका कर दिया है। चाहे वो इन्फोसिस हो या टीसीएस, बाजार की एक्सपेक्टेशंस पे खरे उतरे और बाजार ने ये बहुत ही पॉजिटिवली एक्सेप्ट किया। मैं ये नहीं कहूंगा बहुत तोड़फोड़ नंबर्स थे, बट मैं ये कहूंगा बाजार ने इनके नंबर्स को पॉजिटिव ले लिया क्योंकि कुछ नेगेटिव नहीं था। एंड उसके बाद रिएक्शन आप सभी ने देखा। IT index 5% भागा फ्राइडे को, जहां इन्फोसिस 7% तक भागा। टीसीएस में भी 4% की बड़ी तेजी देखने को मिली। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, फ्राइडे को विप्रो एंड एचसीएल टेक के क्वार्टरली नंबर्स आने थे, जिसका निवेशकों को बेसब्री से इंतजार था। नंबर्स आए, नंबर्स के बाद आप सभी ने विप्रो के एडीआर को 18% तक भागते हुए देखा है। कुछ लोगों को एडीआर वगैरह के बारे में नहीं पता है, तो शॉर्ट में एडीआर बता देता हूं आपकी जानकारी के लिए। ताकि देखो, वीडियो देख रहे हो केवल एक स्टॉक नहीं, आप जानकारी के लिए देख रहे हो, तो जानकारी होगी तो लाइफ लॉन्ग पैसा बनता रहेगा। एडीआर मतलब जैसे भारत की निफ्टी है, आप निफ्टी के बाद गिफ्ट निफ्टी देखते हो कि कैसे ट्रेड कर रही है, सिंपल लॉजिक है ना। But exactly as it is जो गिफ्ट निफ्टी है वैसा निफ्टी तो ओपन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि वो अपना ट्रेड कर रहा है, वो अपना। लेकिन कभी भी नोटिस करना, निफ्टी है 3:30 बजे बंद हो गया आपका, एंड उसके बाद इन्फ्लेशन का डेटा, ग्लोबल मार्केट में कोई उठापटक हो गई जिसकी वजह से डाउ जोन्स टूट गया या फिर डाउ जोन्स बढ़ गया, तो गिफ्ट निफ्टी जितने पॉइंट्स ऊपर नीचे दिखाएगा ऑलमोस्ट सिमिलर निफ्टी भी उतने पॉइंट ऊपर नीचे हो जाएगा। अगर न्यूज बेस्ड एक्शन होता है तो almost similar kind of opening मिलती है हमें गैप अप या गैप डाउन इंडेक्स पे। इसी तरीके से जो एडीआर है ना, वो भारत की कुछ कंपनियां जो अमेरिका में लिस्टेड है उनको एडीआर के फॉर्म में लिस्ट किया जाता है। एडीआर यानी कि अमेरिकन डेपोजिटरी रिसिप्ट, बैंक के पास ये शेयर्स हैं, बैंक जो भी अमेरिका में इन्फोसिस का शेयर लेना चाहता है उसको वो रिसिप्ट दे देती है और पैसे ले लेती है। इस तरीके से वहां पे हमारे भारत के कुछ शेयर्स लिस्टेड है, उन्हें खरीद बेच कर सकते हैं। उनमें से एक इन्फोसिस है, एक आपका आ, विप्रो है, पहले वेदांता भी था बट उसे डीलिस्ट करा दिया गया है अभी एडीआर से। तो ये कुछ स्टॉक्स हैं। अभी मैं आपको बता दूं विप्रो का एडीआर 18% है और ये रिजल्ट्स के बाद ऊपर गया है, तो मे बी हमें अपने बाजार में कल विप्रो ऑलमोस्ट कुछ नहीं कुछ नहीं तो 10% गैप अप मिलेगा एंड उसके बाद फर्दर आगे बढ़ जाए तो कह नहीं सकते, बढ़ना भी चाहिए क्योंकि 18% एडीआर भागा है। इस हिसाब से विप्रो ऑलमोस्ट 550 आपके लिए टच करता हुआ दिख सकता है कल के सेशन में। अब अगला सवाल यही होने वाला है कि भैया विप्रो में क्या हम ओपनिंग पे खरीदारी कर दें? तो इसका जवाब मैं तो दूंगा नहीं जी, मेरा कोई व्यू नहीं बनता कि आप इतना गैप अप के बाद ले लें। आप मेरे को ये बताओ किस रीजन से लोगे आप? 20% ऊपर है आपका 400 वाला 550 के आप लेने जा रहे हो, तो थोड़ा रिस्क बन जाती है, मेरे को लगता है थोड़ा वेट कर लेना है। दूसरी बड़ी बात, आपके साथ 460 440 पे क्या कहा, ये बड़ी तेजी में दिख रहा है, बड़े वॉल्यूम्स आ रहे हैं, होल्ड करोगे पैसा बनाओगे, 550 इवेंचुअली जाएगा। अब वो इवेंचुअली बहुत जल्दी हो जाएगा इतना पता ही नहीं था हमें। आगे बात करूं, केवल इतना ही नहीं, एचसीएल टेक के <coughs> सॉरी एचसीएल टेक्नोलॉजीज के नंबर्स भी बड़े दमदार आए हैं और इसके नंबर्स छोड़ो, इसका शेयर का प्राइस भी बीते समय से IT को आउट परफॉर्म कर रहा है। जहां बाकी IT अपना प्रीवियस हाई ब्रेक नहीं कर पा रहा है, ये स्टॉक ऑलमोस्ट अपने फ्रेश हाई लगा रहा है और 10% ऊपर आ गया प्रीवियस हाई से। 1500 रुपए का शेयर हो गया, ये 1000 रुपए का हुआ करता था जब इन्फोसिस 1750 था, आज ये 1500 है और इन्फोसिस आपको 1600 रुपए पे मिल रहा है। तो बहुत ही बड़ी आउट परफॉर्मेंस दिखाई है इस कंपनी ने और रिजल्ट्स जो दिखा रहे हैं वो ऐसा लग रहा है कि भैया ये भी 1600-1700 होने के लिए तैयार है, 3-4% गैप अप ये भी आना चाहिए। ये ऑलरेडी भागा हुआ है तो उतना में भी रिएक्शन ना आए और आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि नंबर्स तो इसके भी शानदार आए हैं। केवल इतना ही नहीं, सोलह, सत्रह जनवरी से मिड कैप IT number पेश करने वाला है, तो वहां भी नजर बनानी है कि इस बार मिड कैप IT कैसा करेगा, like L and T technologies, Coforge, Mphasis, Mastek, Happiest Mind, L T T S, ये सब भी ध्यान में रखने कि ये कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि लार्ज कैप शाइन कर रहा है, आउट परफॉर्म कर रहा है, लेकिन मिड कैप कैसा कर रहा है देखने वाली बात होगी, क्योंकि मिड कैप अभी तक सही कर रहा था, परफॉर्मेंस कुछ खराब आ नहीं रही थी वहां से, वो ऊपर ही जा रहा था, लेकिन अभी रिजल्ट सीजन स्टार्ट हुआ है, क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ रहे हैं, लार्ज कैप बहुत अच्छा कर रहा है, मिड कैप देखने वाली बात है। तो कल एक बार फिर मार्केट में IT lead कर सकता है, जहां पे निफ्टी अगर IT lead करता है तो हम सभी को पता है तेजी बनती है, क्योंकि IT का वेटेज बहुत ज्यादा है निफ्टी में। तो IT lead करता है तो निफ्टी कहीं ना कहीं 22,000 का लेवल स्पॉट में आपको दिखा सकता है। ऑलरेडी फ्यूचर्स में तो दिखा ही चुका है, तो स्पॉट में भी आ सकता है। स्पॉट और फ्यूचर क्या होता है? स्पॉट यानी कि जो इंडेक्स होती है नॉर्मल, जिसमें आप ट्रेड नहीं करते हो, और फ्यूचर्स यानी कि जिसमें आप ट्रेड करते हो उसमें प्रीमियम इंक्लूडेड होता है। तो ये आपके लिए जानकारी थी। होप आपको सारी वीडियो समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.